वेल हेलो गईस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने Amazon से कोई भी प्रोडक्ट बाई किया है गईस और अभी आप उसे रिटर्न करना चाहते हैं तो बिल्कुल आपने सही वीडियो पर क्लिक किया है गईस अभी मैं इस वीडियो में आपको complete प्रोसेस ब पर आना है account वाले options पर आप आओगे तो उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ इस तरह से page मिल जाएगा अभी यहाँ पर आपको कुछ recent में आपने जो order किया है वो आपको देखने को मिल रहे गई सी यह तो अभी इन orders में आपको क्या करना है कि आपको your orders पर जाना है जैन पर आदू कि आप देख सकते हो कि जो एक item है इसे में return कर दिया है return start हो चुका है अभी मैं आपको एक item को return करके दिखाऊंगा तो उस process के जरीए आप आपके जो भी item है गलती से आपके पास मतलब guys आपको product अच्छा नहीं लगता है कुछ issues आपको देखने को मिलते हैं product में तो आपको उन्हें return कर सकते हो अगर वो return policy में होते है guys तो अभी फिलाल देखिए दोनों product मेरे return policy में थे तो अभी में दोनों को return करने वाला हूँ तो अभी आपको गया करना है कि आपको जो भी product return करना है सबसे पहले उस पर जाना है आप उस पर जाओगे तो यहाँ पर refresh ह होगा अभी आप देखूँगा इसकी product के details हमर सामना आ जाएगी today ही deliver हुआ है यहाँ पर अगर आप rating देना चाहो तो rating दे सकते हो साथ में अगर package को track करना चाहते हो तो track कर सकते हो नीचे आपको एक options मिलता है कि help इसमें आपको गया करना है options मिलता है आपको return or replace item आइटम आ होती है और वो आपको जब आप product को buy करते हो वहीं पर आपको देखने को मिलता है कि इतने दिनों तक आपकी return policy है वो रहेगी यह इतने दिनों तक आप product को replace करवा सकते हो बदलवा सकते हो तो यह कुछ ऐसा करके है guys अभी मैं क्या करूंगा कि simplest item को आपको return करके दिखाने व issue को आपको लिखना है इस यहाँ पर कुछ भी आप note लिख दीजे उसके बाद में आपको यहाँ पर continue options पर click कर देना है मैंने आपर note भी लिख दिया है गई सो और अभी मैं आपर submit कर रहा हूँ अभी आप देखिए कि payment के लिए पूछ रहा है कि refer to your original payment method जिसमें भी आपने payment की होगी मतलब payment तो आपने Amazon को ही किएगा इस लेकिन आपने जिस भी payment method से payment की है वो payment जो है वहाँ पर return हो जाएगी तो अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ पर इस पर checkbox पर click करेंगे इसमें जो product के warranty card वगरा है वो होने चीएगे यह आपको ध्यान रखना है आप इसे पढ़ सक करना है आपकी payment आपको बता दी जाएगी कि कितनी payment आपको return की जाएगी अभी आप देखिए उपर आपको message आ चुका है कि your return is confirmed मतलब हमारा जो return है वो confirm हो चुका है अभी आप इस return को manage कर सकते हो गाईज इसमें date बता दी गईए कि इतनी date को आपका जो item है वो pickup हो जाएगा अभी आप देखो गाईज कि हमने जो भी product को यहाँ पर return किया है उसकी जो return है वो start हो चुकी यहाँ पर आप देख सकते हो यह product मैंने already return किया हुआ था और इस product को मैंने अभी आपको return करके दिखाया गाईज उम्मीद करता हूँ कि आप जो गाईज सीख गए होंगे कि किस इस तरह से आप अपने product को return कर सकते हो लेकिन वही product return होंगे गाईज जिन में आपकी जो return policy है वो थी